मुझा नमस्कार दोस्तों सौगत है आप सभी का फिर से मेरे और एक न्यू ब्लॉग में तो लेके आगया हुँ में और आपके लिए एक न्यू ब्लॉग तो गाइस अभी फिलाल हम लोग है गुपतेशवर में और अभी आये है गुपतेशवर धाम में जो की बोले नात के दर्सन करने और ना यहाँ पर जो है सारी हाँ पर मंदिर वगेरे और बहुत सारी यहाँ प पर हमेशा जल गिरते रहता है और जल अभी सेख होते रहता है भोले नात के तो वहाँ पर भी मैं लेके जाऊंगा आपको और बहुत सारी चीज़े आप दिखाऊंगा तो गाइस आज का वीडियो बहुत इंटरस्टिंग होने वाला है और कंटेनियू इस पर बने रहना त तो गाइस अभी फटा-फट से अभी मैं लेके चलता हूँ आपको अंदर गाइस एक चीज़ और बता दो कि यहाँ पर शूरात्री के टाइम में मेला बरता है और बहुत विशाल मेला होता है यहाँ और देख सकते हैं अभी भी न कापी गाडिया यहाँ पर खड़ी है जो हुए के मिला यहाँ बघ खाए यहाँ कर दो हुआ है तो गाइस वाइनली हम लोग पोज गहें मंदीर के साइड में और मैंने आपको इधर भोले नात के भी दर्शन करा है उसके बाद में शूलिंग भी है और यहां पर भूरा भगत भी है और नंदी महाराज भी है तो गाइस बहुत अच्छा है हापिवे वातावरन है और बहुत अच्छा मंदीर भी है तो गाइस यह चोरागर गुपतेसवर के नाम से जाना जाता है जो कि पच्छवणी में इस्तित है यह मंदीर चोरागर के नाम से तो गाइस यहापे भी चोरागर करके गुपतेसवर के के नाम से शिऊधी की नाम से जाना जाता है यह już मंदिर और आप उन्हेंस अभी नीचे सैड में जायेंगे जो सिवल इंग है जिसमें आटोमेटिक पानी गिर रहा है और आटोमेटिक सिवलिंग के अभिशे को रहा है तो अभी नीचे चलते और यहां से तो दर्शन हो गए है और नीचे का मैं थोड़ा व्यू बता देता हूँ आपको तो अभी लगा है अभी लिची प्टार है नखहो दोटकेदेखन तो गाइस फाइनली हम लोग आगे है स्यूलिंग के पास में जहां पर आटोमेटिक पानी गिरता है जो बारही मेने पानी गिरता है जो कि गर्मी हो या ठंडी हो या कोई सा भी मोसम हो और यहां पर पानी गिरता है तो गाइस में बता दो तो देख सकते हैं यहां पर न भोले पारवतिजी और गनेज जी और आगे सिूलिंग है और इधर साइड में देख सकते हैं नाग देवता जिसमें आटोमेटिक पानी गिर रहा है और भूँत साहन दिक रहे है नाग देवता और सबसे मेन जो है सिूलिंग मैं आपको दिखाने लेख्या है ता गाइस यह है जिसमें आटोमेटिक पानी गिर रहा है और इदर आगे भी स्यूलिंग है एक और देख सकते कितना प्यारा न जा रहा है तो गाइस उपर से भी पानी आने लग गया है तो अभी थोड़ा ब्रेंग हमने अभी भोले नात के दर्सन कर ली और आपको भी कराए और क्या बताओ यार गाईस वहाँ पे न थोड़ा पानी उपर से पानी बहुत ताकस से गिरनी लग गया था तो हम लोग इदर अभी सामने आए है जो कि इदर साइड में देख सकते हनुआन जी का मंदिर है और अभी हम लोग इदर आगे जा रहे है पर भूत खुब सूरत मंदिर भी दिखर आये हमारे को तो अभी वहां के चलते हैं और वहां पे भी दर्सन करवाते हैं आपको बढ़िया से और वीडियो के साथ में कंटिन्यू बने रहे है गाईस क्योंकि न वीडियो भूत अच्छा है आज का भूत भूत मेह अच्छा है फुलीज मेरे चानल के एक सब्सक्राइब जरू करना तो करते हैं अपना वीडियो कंटिन्यू अच्छा है हम लोग आगे है उदर दर्शन करके भूलेनाथ के जो सीवलिंग मैंने आपको बताई जिसमें आटोमेटिक पानी गिरता है वो बारे मेने पानी गिरता है पता नहीं कहां से आता है बट उस पे सीवलिंग पे पानी गिरते रहता है और उसके आगे थोड़ा सा आए हम से भौपाली गए भौपाली से पच्मडी गए ऐसे भोस से लोग बोलते हैं भोस से लोगों की यहाँ पे सरद्दा भी है जो अपने अपने आपने आपने प्रॉपर तरीके से दर्सन कर लिए और आप जाएंगे अपने नंदीगड जो कि यहाँ से मिनीमम 500 मिटर के असपास होगा और उच्छी पहाड़ी पे है तो गाइस अभी वहाँ पे चलते हैं और अभी यहाँ पे ना थोड़ा सा राम करते हैं उसके बाद में फिर नंदीगड के दर्सन कर आएंगे गाइस फाइनल यार हम लोग अभी पोच गए हैं नंदीगड जो कि देख सकते हैं इदर साइड में हैं नंदीगड नंदी भगवान और आगे है सिवलिंग और यहाँ पे लगा है ताला तो गाइस यहाँ पे इतनी अच्छी हवा चल रहे है ना क्या ही बोले यार बहुत स साइड में भी पूरा पानी का मोसम वन रहा है पूरे बादल काले काले लगे है तो गाइस फाइनली अभी हमने यहाँ पे पूरे बोले नात के दर्सन कर लिए नंदी जी के भी दर्सन कर लिए और यहाँ पे हम निकलेंगे भी घर के लिए क्योंकि तो गाइस फाइनली हम लोग आ गए है दर्सन करके बोले नात के और नंदी गड़के और देख सकते हैं यहाँ पे हो रहा है बुद्ना बांदी स्टार्ट हो गया है तो गाइस अभी अपने यहाँ से निकलते हैं फटा फट से और आगे करेंगे विडियो कंटीन्यू अब तो गाइस फाइनली हम लोग अभी सातनेर पोचे है और सातनेर के थोड़ा सा आगे हनुमान जी का मंदीर है और बहुत अच्छा मंदीर है बहुत यहाँ पे बैटने में बहुत अच्छा लग रहा है ठंडा ठंडा वाता वारन है और 2400 गंटे हाँ पे गाडिया चल यह सब छल रहा है और बहुत मज़ा भी आ रहा है तो गाइस आज का यहाँ ब्लॉग है आहीं समापत करते हैं। कि मेरे मोबाइल में बेटरी नहीं बची है और ना आज का ब्लोग यहीं समाप्त करते है I hope आपको आज का ब्लोग अच्छा लगा होगा तो comment section में जरूर बताना और आप मेरे चैनल पे नए हो तो please मेरे चैनल को एक subscribe करना और आपके एक subscribe से न यार हमको बहुत motivation मिलता है next video के लिए तो मिलते हैं आपको next video में जब तक के लिए जै हिन जै सिरी राम